हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। तो देखिए, हमने पढ़ लिया था Self Test नंबर 2 और आज हम पढ़ेंगे Self Test नंबर 3। तो Self Test नंबर 3 में फीदर्स यानी कि पंखों के बारे में पढ़ना है। जो बर्ड्स होती हैं उनके पंख कैसे होते हैं उनके बारे में हमें पढ़ना है। The body, tail and wings of a birds are covered with feathers. तो देखिए, जो बॉडी होती है बर्ड्स की, टेल होती है, ठीक है ना, विंग्स होती है, सब फीदर्स यानी पंखों से क्या होते हैं, ढके होते हैं। They help the bird in flight, और ये बर्ड को हेल्प करते हैं उड़ने में, ठीक है। गिव इट शेप, उनको शेप देते हैं। Keep the body warm and waterproof, और उनकी बॉडी को क्या रखते हैं, गर्म रखते हैं, साथ ही साथ वाटर प्रूफ भी रखते हैं। अब यहाँ पे आते हैं, अगला क्या है, फीदर्स आर डिफरेंट टाइप। तो फीदर्स अलग अलग टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। कौन कौन से, फ्लाइट फीदर, डाउन फीदर और बॉडी फीदर, ठीक है। तो ये तीन तरीके के फीदर्स यहाँ पे होते हैं, ठीक है, इनके बारे में हमें पढ़ना है। चलिए तो शुरू करते हैं। पहले Olympiad बाइट भी हम पढ़ लेते हैं। देखिए क्या लिखा है, there is an oil gland present the base of the bird tail. तो बर्ड की जो बेस टेल होती है सबसे अंतिम में होती है, वहाँ से एक ऑयल ग्लैंड होती है जहाँ से ऑयल सिक्रेट होता है। और ये होता क्या है कि जो चिड़िया होती है वो अपने बीक से इसको क्या करती है, साफ़ करती है, ठीक है ना, और साथ ही साथ जो पंख हैं उसको फैलाती है, ठीक है ना, क्लीन करती है उसे, ठीक है। फ्लाइट फीदर्स में आते हैं, these are long, ये लॉन्ग लंबे होते हैं, फ्लैट फीदर्स होते हैं और attach to the wings and tail of the bird, और ये विंग्स और उनके पंख और उनके टेल से क्या होता है, अटैच होते हैं। Wings feathers help in flapping, तो विंग्स फीदर्स जो होते हैं वो फ्लैप करते हैं, ठीक है ना। While tail feathers help in changing the direction during the flight, और जो इनकी पूंछ वाली पंख होती है इससे ये क्या करते हैं, ये डायरेक्शन को चेंज करते हैं उड़ने के टाइम पे। फिर है body feathers, these are strong and light feathers that cover the body. तो देखिए बॉडी फीदर्स क्या होते हैं, ये स्ट्रॉन्ग होते हैं, हल्के होते हैं और साथ ही साथ इनकी पूरी बॉडी को ये कवर करते हैं, ठीक है। They give the bird a smooth shape, और ये बर्ड को क्या करते हैं, एक स्मूथ शेप देते हैं, ठीक है। अगला है डाउन फीदर। डाउन फीदर में क्या होता है, दे आर स्मॉल, ये स्मॉल होते हैं, फ्लफ़ी होते हैं, इस तरीके के फ्लफ़ी शेप में होते हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, और ये बॉडी के सबसे ज़्यादा क्लोज होते हैं, बॉडी के सबसे नीचे पार्ट पे ये होते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, ये बॉडी को गर्म रखने में हेल्प करते हैं। अब आते हैं 2.2 पे, हाउ बर्ड्स फ्लाई। बर्ड्स कैसे फ्लाई करती हैं? Birds fly with the help of wings. Wings की सहायता से ये क्या करते हैं, उड़ते हैं। Wings are join to the body with the help of strong flight muscle, और विंग्स जो होते हैं वो ज्वाइन होते हैं, ठीक है। स्ट्रॉन्ग फ्लाइट मसल्स होते हैं, इनके जो मसल्स होते हैं विंग्स वाले वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। And help them to move up and down, और ये मूव करते हैं अप एंड डाउन डायरेक्शन में। The body of bird designed in the shape of boat, और जो इनकी बॉडी होती है वो डिज़ाइन होती है किस शेप में, बोट के शेप में डिज़ाइन होती है, ठीक है ना। Tapered at ends and broad in the middle, और ये क्या होते हैं, टेपर होते हैं, मतलब कि सामने से थोड़े पतले होते हैं, पीछे थोड़े पतले होते हैं और बीच में क्या होते हैं, ये ब्रॉड होते हैं, यानी कि चौड़े होते हैं, ठीक है। जैसे नाव होती है, ठीक है ना, नाव इस तरीके से होती है ना, तो नाव पे यहाँ पे क्या होता है, ये दोनों एंड पे क्या है, पतला है, और यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा चौड़ा है, ठीक है। Which help them cut through air while flying, और ये क्या करते हैं, हवा को काटते हैं और उड़ते हैं। This is called streamline body, और इसे हम क्या कहते हैं, स्ट्रीम लाइन बॉडी कहते हैं। Bones of birds are light, जो बर्ड्स होती हैं उनकी जो बोन्स होती हैं वो लाइट हल्की होती हैं, हॉलो होती हैं, और जब ये उड़ते हैं तो ये अपनी हड्डियों में हवा भर लेते हैं, ठीक है। Which further help them fly easily, और ये क्या करते हैं, इसकी वजह से ये बहुत आराम से उड़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए टू विंग्स होती हैं। देखिए यहाँ पे टू टाइप्स की मूवमेंट्स होते हैं। पहला है up stroke. Up stroke in which which wings more upward and backward. तो अपवर्ड जो विंग्स होती है अपवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन में जाती है। फिर डाउन स्ट्रोक है in which wings move downward and forward. तो डाउन स्ट्रोक में क्या होता है, विंग्स किस में जाती हैं, डाउनवर्ड और फॉरवर्ड में जाती हैं, और अप स्ट्रोक में अपवर्ड और बैकवर्ड जाती हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके का है, मतलब कि अप स्ट्रोक जब चलेगा तो विंग्स ऊपर तो जाएंगी लेकिन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएंगी, और जब डाउन स्ट्रोक ये करते हैं तो विंग्स डाउनवर्ड जाती हैं और फॉरवर्ड जाती हैं, ठीक है। मतलब कि ये डाउन जाएगी फिर फॉरवर्ड जाएगी इस तरीके से। और अप स्ट्रोक, जब ये अप स्ट्रोक जाएगा तो ऐसे जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, these stroke lift the bird into the air and allow it to fly. और ये जो लिफ्ट है ये बर्ड को ऊपर उठाने का काम करते हैं और साथ ही साथ फ्लाई करने में हेल्प करते हैं। Their tail features feathers are use to change direction of flight. और इनकी जो टेल फीदर होती है, यहाँ पे पूंछ वाली जो इनकी टेल होती है ना, ये सब देखिए, ये जो टेल वाली है यहाँ पे, ठीक है ना, टेल वाले जो पंख है, ये क्या करते हैं, ये डायरेक्शन को चेंज करने में हेल्प करते हैं ड्यूरिंग the flight. अब देखिए बर्ड्स हैं, फ्लाइंग बर्ड्स और फ्लाइटलेस बर्ड। तो फ्लाइंग बर्ड्स में कौन कौन सी आती है, जैसे फ्लाई हाई, हाँ बहुत ज़्यादा ऊंचा उड़ने वाली चिड़िया कौन कौन सी हैं, eagle, vulture, kite. Fly low, जो थोड़ा नीचे बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं उड़ती, जैसे उसमें स्पैरो आते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस में पिजन आते हैं, क्रो आते हैं, ये काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस तक आपके उड़ते हैं। फिर है fly short distance, short distance में जैसे हैन हो गया, पिकॉक हो गया, ये लोग बहुत ही कम उड़ते हैं। फिर है फ्लाइटलेस बर्ड। फ्लाइटलेस बर्ड में क्या क्या आते हैं, कीवी, ऑस्ट्रिच और पेंगुइन। क्या आते हैं, कीवी, ऑस्ट्रिच और पेंगुइन। मतलब ये चिड़िया जो है वो उड़ नहीं सकते। अब यहाँ पे आते हैं फ्लाइटलेस बर्ड में। फ्लाइटलेस बर्ड क्या है, some birds can not fly at all. कुछ ऐसी बर्ड्स होती हैं जो उड़ती नहीं हैं। As they have weak flight muscles and heavy bodies. तो इनकी जो फ्लाइट मसल्स होती है वो काफ़ी वीक होती है और इनकी जो बॉडी होती है वो हैवी होती है। However ostrich can walk fast और run on ground and penguin can swim in water. तो देखिए ऑस्ट्रिच जो होती है वो बड़ी बर्ड होती है, ठीक है, वॉक फास्ट ऑन रन और वो बहुत तेज़ दौड़ती है ग्राउंड पे और पेंगुइन जो है वो बहुत ही तेज़ी से स्विम करता है पानी में, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, birds that fly very high have sharp eyes so that they can see their prey from far. और देखिए जो बर्ड्स होती हैं, ठीक है ना, बर्ड्स जो होती हैं वो बहुत हाई ऊपर तक उड़ती हैं और जो चिड़िया बहुत ऊपर तक उड़ती है उनकी जो आइज़ होती हैं वो बहुत ही शार्प होती हैं, ठीक है। और इनकी आंखें जो शार्प होती हैं इससे ये क्या करते हैं, अपने शिकार को बहुत आसानी से देख सकते हैं। फिर है the humming bird is called so because it flap its wings so fast they make a humming noise. तो देखिए जो हमिंग बर्ड्स होती हैं इनके जो पंख होते हैं इनके बहुत ही तेज़ ये फड़फड़ाते हैं, ठीक है ना, और बहुत तेज़ फड़फड़ाने फ्लैप करने की वजह से क्या होती है, एक हमिंग नॉइज़ क्रिएट होती है। It can fly upward, downward, sideway, backward and even upside down. तो ये ऐसी चिड़िया है जो ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ, साइड की तरफ और बैकवर्ड भी उड़ सकती है, साथ ही साथ अप साइड डाउन यानी ऊपर से नीचे की तरफ भी उड़ सकती है। Migration is the process where large number of animal travel long distances in search of food. तो देखिए जो माइग्रेशन होता है बर्ड्स का वो बहुत ही लार्ज नंबर में होता है, एक जगह से दूसरे जगह पे फूड या अंडे देने के लिए, ठीक है ना, या बहुत ही ठंडी कंडीशन से बाहर निकलने के लिए, ठीक है। तो इसमें ये चिड़िया क्या करती हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे चली जाती हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडा पड़ने लगा तो ऐसी जगह पे चली जाएंगी जहाँ पे ठंडा कम होता है, तो बहुत ही लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल करके ये जाती हैं। तो ऐसे बर्ड्स को हम क्या बोलते हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स बोलते हैं। और फिर जब यहाँ पे मौसम ठीक होता है तो फिर ये यहाँ पे लौट आते हैं, ठीक है। तो ऐसे बर्ड्स को हम माइग्रेटरी बर्ड करते हैं। जैसे इसमें से क्या आता है, Arctic tern, Siberian crane, E T C, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चंस कर लेते हैं। Birds like ostrich and emu do not fly, which of the following option justify the above statement. तो जैसे जो बर्ड्स हैं ऑस्ट्रिच और ईमू, ये आपका फ्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, इसका स्टेटमेंट होगा option number D, they have weak flight muscles. तो इनकी जो मसल्स होती हैं वो बहुत ही क्या होती हैं, वीक होती हैं। Second number, dash is a flightless bird while dash is a migratory bird. तो फ्लाइटलेस बर्ड इसमें से कौन सी है, पेंगुइन, और यहाँ पे जो माइग्रेटरी बर्ड है वो है आपकी Arctic tern. Third number, what do a bird, एक चिड़िया क्या करती है, an aeroplane and a boat have in common. तो एक एरोप्लेन और एक बोट में क्या कॉमन है, ठीक है। तो इनकी जो बॉडी होती है, ठीक है ना, ये कैसी होती है, स्ट्रीम लाइन बॉडी होती है, ठीक है ना। क्या होती है, स्ट्रीम लाइन बॉडी होती है। अब यहाँ पे आते हैं फोर नंबर पे, on my head I have a crest, मेरे हेड पे एक क्रेस्ट है। All say I dance the best, और सभी लोग देखते हैं कि मैं बहुत अच्छा डांस करता हूँ। Of my feathers I am proud, और मैं अपने पंखों पे बहुत ज़्यादा प्राउड करता हूँ। Before the rain I cry aloud, और जब बारिश होती है, बारिश होने के पहले मैं क्या करती हूँ, बहुत ही क्राई करती हूँ, मतलब कि ठीक है, आवाज़ें निकालती हैं। हु एम आई, मैं कौन हूँ, तो मैं हूँ आपकी नेशनल बर्ड। नेशनल बर्ड का मतलब क्या हो गया, पीकॉक। क्या होता है? पीकॉक। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी पीकॉक। ठीक है, अब यहाँ पे आते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पे। फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है यहाँ पे? There are three different types of feather X Y and Z. तीन तरीके के पंख होते हैं एक्स वाई और जेड। एक्स का काम क्या है? देखिए एक्स जो है, a new born baby has a lot of Y, तो जो छोटे बच्चे होते हैं उनके पास ये वाले पंख बहुत ज़्यादा होते हैं, बिल्कुल ठीक है। X is found in the tail and wings of the bird. जो एक्स है ये टेल यानी कि पंख पे और उनके पूंछ में ये वाले पाए जाते हैं, बिल्कुल ठीक है। Z give shape of the bird's body, और जेड जो है ये उनके बॉडी पे पाया जाता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका option number D, all of this. ठीक है, तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। साथ ही साथ वीडियो आपको कैसा लगा आप लिख के बताइएगा। और एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है हीरा अंकुशे, इन्होंने मुझे पे किया हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, गूगल पे पे। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी हेल्प की, thank you Heera ji. And finally यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और आप भी अगर सेंड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद मेरा क्यू आर कोड आपको दिखेगा, आप स्कैन करके कुछ भी जो भी आप पे करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों मेरा क्यू आर कोड, और अगर आप इसे स्कैन करके कुछ भी सेंड करना चाहते हैं, कुछ भी मेरी हेल्प करना चाहते हैं, कुछ पे करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे स्कैन करके मुझे पे कर सकते हैं। एंड फाइनली यहाँ पे आ, वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।